स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, जागेश्वर धाम उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? A Bageshwar, B Tehri Garhwal, C Nainital, D Almora. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी अल्मोड़ा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। यह उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में स्थित एक हिंदू तीर्थ स्थल है। यह स्थल भारतीय कानूनों के तहत संरक्षित है और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा प्रबंधित किया जाता है। सनातन धर्म के लिंग पुराण, स्कंद पुराण और शिव पुराण में इस मंदिर का उल्लेख मिलता है। जागेश्वर धाम मंदिर में भगवान के नागेश रूप की पूजा की जाती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। पहला प्रश्न है, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल किस वर्ष अस्तित्व में आया? ए उन्नीस सौ उनचास, बी उन्नीस सौ पचास, सी उन्नीस सौ तिरपन या डी उन्नीस सौ पचपन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए उन्नीस सौ उनचास। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को सीआरपीएफ अधिनियम लागू होने पर केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल अस्तित्व में आया। इसका मिशन सरकार को कानून के शासन, सार्वजनिक व्यवस्था एवं आंतरिक सुरक्षा को बनाए रखने, राष्ट्रीय अखंडता को संरक्षित करने व संविधान की सर्वोच्चता को बनाए रखते हुए सामाजिक सद्भाव तथा विकास को बढ़ावा देने में सक्षम बनाना है। गृह मंत्रालय यानी एमएचए के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत भारत के सात केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल आते हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ यह आंतरिक सुरक्षा और उग्रवाद से निपटने में सहायता करता है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ यह महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों जैसे हवाई अड्डों और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों की सुरक्षा करता है। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी यह एक विशेष आतंकवाद विरोधी बल है। इसके अतिरिक्त शेष चार बल सीमा सुरक्षा बल, भारत तिब्बत सीमा पुलिस और सशस्त्र सीमा बल तथा असम राइफल्स हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले से प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदी सबरी किसकी सहायक नदी है? A Ganga, B Krishna, C Godavari, D Mahanadi. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी गोदावरी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सुकमा जिला छत्तीसगढ़ राज्य के दक्षिणी सिरे पर स्थित है, जिसे वर्ष 2012 में दंतेवाड़ा से अलग करके बनाया गया था। इस जिले से प्रवाहित होने वाली एक प्रमुख नदी सबरी गोदावरी नदी की सहायक नदी है। यह नदी ओडिशा राज्य में पूर्वी घाट के पश्चिमी ढलानों से सिंकरम पहाड़ी श्रृंखला से निकलती है। यह छत्तीसगढ़ और ओडिशा राज्यों के बीच सामान्य सीमा बनाती है और बाद में आंध्र प्रदेश में प्रवेश कर गोदावरी नदी में मिल जाती है। इसे ओडिशा में कोलाब नदी के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, चंबल नदी निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला से निकलती है? ए विंध्य पर्वत श्रेणी, बी बालाघाट पर्वत श्रेणी, सी देसोई पर्वत श्रेणी, डी पलकोंडा पर्वत श्रेणी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए विंध्य पर्वत श्रेणी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। चंबल नदी का उद्गम विंध्य पर्वत इंदौर मध्य प्रदेश के उत्तरी ढलान में सिंगार चौरी चोटी से होता है। वहां से यह मध्य प्रदेश में उत्तर दिशा में लगभग 346 किलोमीटर तक बहती है और फिर राजस्थान में प्रवेश कर 225 किलोमीटर उत्तर पूर्व दिशा में प्रवाहित होती है। यह यूपी के इटावा जिले में यमुना नदी में मिलने से पहले लगभग 32 किलोमीटर तक बहती है। यह एक वर्षा सिंचित नदी है। इसका बेसिन विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं तथा अरावली से घिरा हुआ है। चंबल और उसकी सहायक नदियां उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में बहती हैं। इसकी सहायक नदियां बनास, काली सिंध, पार्वती आदि हैं। मुख्य विद्युत परियोजनाएं या बांध गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, जवाहर सागर बांध और कोटा बैराज। राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के ट्राई जंक्शन पर चंबल नदी के किनारे स्थित है। यह गंभीर रूप से लुप्तप्राय घड़ियाल, रेड क्राउन रूफ टर्टल और लुप्तप्राय गंगा नदी डॉल्फिन के लिए जाना जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में राजस्थान और किस राज्य के बीच पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना यानी ईआरसीपी के लिए एक समझौता ज्ञापन यानी एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए हैं? A Maharashtra, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh, D Haryana. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी मध्य प्रदेश। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में राजस्थान और मध्य प्रदेश की राज्य सरकारों ने पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना यानी ईआरसीपी के लिए एक समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर किए। ईआरसीपी का उद्देश्य दक्षिणी राजस्थान में चंबल, कुन्नू, पार्वती, काली सिंध सहित इसकी सहायक नदियों में बरसात के मौसम में उपलब्ध अतिरिक्त जल का संचयन करना और इस जल का उपयोग राज्य के दक्षिण पूर्वी जिलों में करना है, जहां पीने तथा सिंचाई के लिए जल की कमी है। यह एमओयू राजस्थान के तेरह जिलों में पेयजल और सिंचाई की उपलब्धता का मार्ग प्रशस्त करेगा तथा क्षेत्र की आर्थिक स्थिति को बदलने में भी बड़ी भूमिका निभाएगा। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना का उद्देश्य वर्ष दो हज़ार इक्यावन तक दक्षिण एवं दक्षिण पूर्वी राजस्थान में मानव तथा पशुधन हेतु पीने के जल तथा औद्योगिक गतिविधियों हेतु जल की आवश्यकता को पूरा करना है। अगला प्रश्न है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य ने Exam Paper Leak को रोकने के लिए एक मजबूत कानून बनाने की घोषणा की है? A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Rajasthan, D Tamil Nadu. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी मध्य प्रदेश। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मध्य प्रदेश सरकार Exam Paper Leak रोकने के लिए सख्त कानून बनाएगी। परीक्षा केंद्रों के प्रभारी सहित कोई भी व्यक्ति जो इस तरह की गतिविधि में शामिल है, को दंड देने हेतु सख्त कानून बनाया जाएगा। कोई भी छात्र छात्राओं को प्रश्न पत्र उपलब्ध नहीं करा सकेगा। अगर सरकारी सिस्टम में कोई दिक्कत है तो वह भी इस कानून के दायरे में आएगा और ऐसे कृत्य आपराधिक गतिविधि के दायरे में आएंगे। इस कानून के साथ एमपी स्कूल शिक्षा विभाग यह सुनिश्चित करेगा कि छात्र तनाव मुक्त माहौल में परीक्षा दें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे झारखंड का नया मुख्यमंत्री बनाया गया है? A CP Radhakrishnan, B Hemant Soren, C Champai Soren, D इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी चंपई सोरेन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हेमंत सोरेन की मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी जेएमएम विधायक दल ने परिवहन मंत्री चंपई सोरेन को विधायक दल का नेता चुना है। बता दें कि चंपई सोरेन सरायकेला से पांच बार विधायक चुने गए थे। 1990 के दशक में उन्होंने जेएमएम संरक्षक शिबू सोरेन के साथ अलग झारखंड राज्य के निर्माण के आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में हिम तेंदुओं की संख्या सबसे अधिक है? A Uttarakhand, B Ladakh, C Arunachal Pradesh या डी सिक्किम। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी लद्दाख। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। लद्दाख में हिम तेंदुओं की संख्या सबसे अधिक है। हाल ही में जारी रिपोर्ट जिसका शीर्षक भारत में हिम तेंदुओं की स्थिति है, भारतीय हिमालयी क्षेत्रों में 718 हिम तेंदुओं की उपस्थिति का अनुमान लगाने वाला पहला वैज्ञानिक प्रयास है। हिम तेंदुआ खाद्य श्रृंखला में शीर्ष शिकारी के रूप में अपनी स्थिति के कारण पहाड़ के पारिस्थितिकी तंत्र के स्वास्थ्य के एक संकेतक के रूप में कार्य करता है। इसका वैज्ञानिक नाम पैंथेरा अनकिया है। हिम तेंदुए को आईयूसीएन के विश्व संरक्षण प्रजातियों की रेड लिस्ट में सूचीबद्ध किया गया है। इसके अलावा यह लुप्तप्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कन्वेंशन यानी साइट्स के परिशिष्ट एक में भी सूचीबद्ध है। यह भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में सूचीबद्ध है। अगला प्रश्न है, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए उन्नीस सौ नवासी, बी उन्नीस सौ नब्बे, सी उन्नीस सौ बानवे, डी उन्नीस सौ चौरानवे। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए उन्नीस सौ नवासी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड के उत्तर काशी जिले में भागीरथी नदी के ऊपरी जलग्रहण क्षेत्र में स्थित है। इसे वर्ष उन्नीस सौ नवासी में स्थापित किया गया था। गंगोत्री ग्लेशियर पर गंगा नदी का उद्गम स्थल गौमुख इस पार्क के अंदर स्थित है। इस पार्क के तहत आने वाला क्षेत्र गोविंद राष्ट्रीय उद्यान और केदारनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य के बीच एक जीवंत निरंतरता बनाता है। वनस्पति, यह पार्क घने शंकुधारी वनों से घिरा हुआ है जिनमें ज्यादातर समशीतोष्ण वन है। इस पार्क की सामान्य वनस्पतियों में चीरपाइन, देवदार, फर, स्प्रूस, ओक एवं रोडोडेंड्रॉन शामिल हैं।
जीव जंतु। इस पार्क में विभिन्न दुर्लभ एवं लुप्त प्राय प्रजातियां जैसे नीली भेड़, काले भालू, भूरे भालू, Himalayan monal, Himalayan snowcock, Himalayan tahr, कस्तूरी मृग और हिम तेंदुए पाई जाती हैं। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान को विश्व की हिम तेंदुए की राजधानी के रूप में जाना जाता है? ए गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, B Jim Corbett national park, C Kanchenjunga राष्ट्रीय उद्यान या डी हेमिस राष्ट्रीय उद्यान। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।